मित्रो बुंदेली माटी में आपका एक बार फिर स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मनों से जन्म लेता है तो उसके कर्म के अंसार मृत्यू तक कई प्रकार के पाप फुन से वह जीवन में भटकता रहता है और सनातन सास्तर में कहा गया है कि तीन तरह के रिण उसे अपने जीवन काल में चुकाने पड़ते हैं देवरिण, रिसीरिण, पितरिण तो इस राद मास में हम जानेंगे कि पितरिण से किस प्रकार से उरन हुए जा सकता है तो चलिए मेरे साथ, चलते हैं आज आचार दया संकर पांडे के पास और जानते हैं कि पितरिण से किस प्रकार उरन हुए जा सकता है में तो सबसे पहले तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, गंटी के प्रकार जरूर दबाएं, तक जैसे ही कोई नया वीडियो अप्लोड हो, आप तक सूच न पहुंच सके पंडे जी, बुंदेली माटी में आपका बहुत-बहुत स्वागात है बहुत-बहुत धन्वात, खरे जी पंडे जी, आज हम आपसे पितर पक्ष के बारे में जानना चाहते हैं, क्यूंकि आज से पितर पक्ष शुरू हो गया है, तो हम जानना चाहते हैं कि स्रादमास या पितर पक्ष का क्या महत्त है जी खरेजी स्राद मास और पितर पक्ष का हमारे हिंदू धर्म और सनातन धर्म में पहले से ही महतु चला आ रहा है ये पितर पक्ष जो होता है विसेश अपने पूर्बजों के लिए होता है ये परकार का यह जो पंद्रा दिन का पकवाड़ा होता है इसमें विसेश तोर से कहते हैं देवयग पित्र यग तो यह पित्र यग के लिए बहुत सुभमाना गया है पंडित जी तो पित्त पक्ष किस माह में होता है जी यह स्राद मास अपना यह आश्वन मास कहलाता है आश्वन मास का जो क्रिष्ट पक्ष है यह स्राद मास का है और अपने जो अग्रेजी मास के अनसार है तो वो अपना सितंबर या अक्टूबर में यह पढ़ता है विसेश पुनीद माना जाता है इसमें बैदिक परंपरा के अनसार जो पित्रों का रिंड चुकाना चाहते हैं जब जीव का जन्म होता है तो जन्म के साथ ही उसके पांच रिंड होते हैं ऐसा माना जाता है और हमारी पुराणों में भी ये लेख है जन्मेन जायते जन्तू जन्मेन चा वली यसी जन्म से ही मनुस्य कर्म उसके साथ में जुड़ते हैं पहला कर्म उसका अपने मात्र पित्रों का रिंड चुकाना होता है तो ये मनुस्य के जीवन में विसेश महतुदाई है ये पक्ष इस पक्ष में विसेश तोर से प्रिमित हो करके अपने पित्रों के लिए जल तरपन किया जाता है तो पंडिची तितरप्ष में अपने पूर्बजों को तरप्त करने के लिए क्या करना चाहिए जी अपने पूर्बजों को तरप्त करने के लिए जैसे क्या होता है कि कई बार हमारे पूर्बज हमें उपर से लंबी-लंबी स्वासे दे करके स्वासे भरते हैं और हमें संताफ देते हैं एक प्रकार से सराब भी कह सकते हैं उसको जिससे हमारे जीवन में कई प्रकार की परेशानी उत्पन्न होने लगती हैं जैसे संतान उत्वन होने में विलंब होना या कोई कार बनते बनते विगढ जाना या कोई नोकरी सर्व्स इत्यादिक लगते लगते ये सब परिशानियां सामने उपलब्ध होने लगती है तो यदि व्यति चाहे तो इस पक्ष में अपने लिए यह वैसे तो प्रतिपदा से माना जाता है लेकिन पूर्णमा भी इसमें आ जाती है पूर्णमा तिथी से ही कुशा लेकर के उस विक्ति को और प्रति दिन यह अपना तिल जौ और चावल यह विश्णु और पुरान तथा गर्वन पुरान के अनुसार भगवान विश को लेकर के दिवताओं को और रिशियों को इसके बाद दक्षण दिसा में अपने पित्रों को तरपन देना चाहिए जी धन्यवाद कि भगवान स्री राम जी के पिता दसरज जी जब इनकी गोधाम गोलुग वासी हो गए तो भरत जी ने इनका जो और्ध देहक लिया थी बहुत अच्छी तरह से तरीके से की थी परन्तु जीवात्मा जिसे पुत्र को अधिक प्रैम करती है ऐसा माना जाता है जब तक उस पुत्र के द्वारा उस जीवात्मा को पिंड़दान प्रदान नहीं किये जाते हैं तब तक उसको त्रपती नहीं होती है तो इसी उद्देश से भगवान स्री राम ने गया जी में जाकर के फालगु नदी के किनारे भगवान स्री राम ने पिंड़दान करने के निवित्त से सामग्री जोड़ना प्रारम कर दी उसी समय बहुत तेज वायू आती है और भगवान स्री राम अपने सामग्री में वैस्ते थे यहां माता सीता फालगु नदी के किनारे बैठी हुई थी उसी समय पर फालगु नदी से दसरत जी ने दोनों हाथ उपर उठाए और उन्होंने कहा कि है सीता मेरा पुत्र किसी कार में सनलंगने है और मेरे पास अधिक समय नहीं है इसलिए बेटी एक काम करो मैं स्री राम से भी अधिक आपको प्रेम करता हूँ इसलिए तुम ही मेरी स्त्रिप्ती के लिए अपने हाथों से मुझे पिंड़ दान कर दू उसी समय पर माता सीता ने फालगु नदी की जो रेत थी मिट्टी थी उस मिट्टी के उठा करके और दो पिंड़ बनाए और द लिए पिंड़ों को भक्षन करके माहाराज दस्रत मुति को प्रदान हुए इस घटना के पीछे उन्हें अपने कुछ गवाय भी रखे जैसे फालगु नदी को उन्हें गवाय बनाया दूसरा उन्हें गाय को गवाय बनाया त कि आप लोग पिंड़ दान करने के साक्षी ह तो माता सीता से उन्होंने पूछा क्या पिता जी को आपने पिंड़ेदान दिया तो उन्होंने कहा हाँ मैंने आपके पिता जी को पिंड़ेदान कर दिया है क्योंकि उनकी पास समय अधिक नहीं था इसलिए आपकी अनुपस्तिती में मुझे ही पिंड़ेदान करना पड़ा तो उन्हों ने कहा आपके पास क्या साक्ष है तो फालगु नदी को साक्ष बता दिया ब्रामण को बता दिया और गाय को बता दिया तो इन तीनों ने गवाय देने से भगवान स्री राम के सामने मना कर दिया बोले महराज हमने नहीं देखा ऐसा कुछ भी कि कब माता सीता ने अपने जो है ससुर दसरत को पंदेदान किये हैं भगवान स्री राम उस समय क्रोधित हुए और उसी समय उन्होंने माता सीता से भी क्रोध किया माता सीता को भी क्रोधाया उन्होंने फालगु निदी को सराप दे दिया कि तुम कभी भी दोनों के नारों से होकर नहीं भहोगी तथा गाय को सराब दे दिया कि तुम कलियोग में भ्रेष्ट हो जाओगी और ब्राम्हन को भी सराब दे दिया कि तुम भी भ्रेष्ट हो जाओगी और उसके बाद माता सीता ने वहाँ पर रोधन करती होगे एक तिनका जो तिनका ने ही लंका में उनका साथ दिया था उसी तिनके निया करके माता सीता की गवाही दी तो माता सीता न उस तिनके को दूरवा को आसीरवाद दिया कि तुम नितनव बढ़ती ही रहोगी तुम्हारी ब्रिद्धी ही होती रहेगी ये पुरालिक थियास आता है करी और तभी से यह पिंडदान करना और त्रप्तों को त्रप्त करना इस पित्रपक्ष में सराध कर्म म द्हनेवाद। तो पंडिक जी हम जानना चाहेंगे कि मनुसी के जीवन में पित्रप्त रफ्त करना क्यों आवस्यक्च है? जी बहुत सुन्दर प्रिश्ण है आपका खरे जी, मनुसी के जीवन में जितना उसके सुख और सम्रिधी उसे चहिए, तो उतना ही अधेक पित्र पित्रों को उत्रप्त करना उसे आवस्त्र है क्योंकि हमारे वैदिक ग्रंथ जो जोतिस है जोतिस के अमसार यदी प्रमाण दिया जाए तो इसमें मंगल और सूर दो ग्रहें ऐसे हैं जो पित्रों की इस्तिती बताते हैं जन्मांक में कि आपके जन्मांक में पितर दोस उत्पन हो गया है तो पितर दोस उत्पन ना हो इसलिए बहुत आवस्यक है कि व्यक्ति को अपने पूरवजों को तरफ्थ करते रहना चाहिए और पितर गायतरी इत्यादिक करते रहना चाहिए इस पुनीत मास में बहुत बहुत धन्यवाद पंडिक जी जो आपने हमारे वे बुंदेली माटी के दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी जी बहुत धन्यवाद कृष्णाय वास देवाय हरय परमात्मने प्रंका क्ले से नासाय गुविंदाय नमौनमाहा खरे जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मैं भी सभी को यही संदेश देना चाहता हूं कि अपने पित्र जंड से उरण हो और विधिवत सास्त्र सम्मत अपने पित्रों का कारपूर्ण करें और अपने जीवन को खुसहाल करें ओम नमाहा स्वस्त्य